दोस्तों, आज हम लोग Bharat gas connection में register mobile number और address change करना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने मोबाइल में Bharat gas के एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे और उसमें चार अंकों का लॉगिन पिन डालकर लॉगिन हो जाएंगे। यदि आपने अभी तक Bharat gas के इस एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो इसके ऊपर मैंने पहले ही video बनाकर अपने इसी चैनल पर अपलोड कर दिया है, जिसमें मैंने बताया है कि Bharat gas के वेबसाइट यानी पोर्टल और Bharat gas के एप्लीकेशन दोनों में कैसे रजिस्ट्रेशन करते हैं। उस video का लिंक मैं अपने इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। सबसे पहले आप उस video को देखकर Bharat gas के एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। उसके बाद इस Bharat gas के एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाइए। तो आपके मोबाइल की स्क्रीन पे ही चार ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसमें से पहला ऑप्शन है क्विक बुक एंड पे, दूसरा है रिफिल हिस्ट्री, तीसरे नंबर पे सर्विस रिक्वेस्ट और चौथे नंबर पे है इमरजेंसी हेल्पलाइन। तो हमें Bharat gas connection में register mobile number और address को change करना है, तो इसके लिए हम सर्विस रिक्वेस्ट इस पर क्लिक करेंगे। सर्विसेज के अंतर्गत टोटल पांच ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें नीचे से दूसरे नंबर पे है mobile number change request. तो सबसे पहले मैं आप लोगों को mobile number change करके दिखाता हूं। तो हम क्या करेंगे, mobile number change request इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर लिखा है your current mobile, तो यहाँ पर हमारा वर्तमान में जो mobile number है वो यहाँ पे शो हो रहा है। यहाँ नीचे में लिखा है न्यू mobile number, तो यहाँ पे हम अपने नए mobile number को डाल देंगे। और नीचे में दिया है ऐड डिक्लेरेशन डॉक्यूमेंट, इसके नीचे में कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि आपको यहाँ पे क्या अपलोड करना है, जिसमें लिखा है कि हमें एक सादे पन्ने पे mobile number क्यों change कर रहे हैं उसका रीजन लिखना है, और पुराना mobile number तथा नया mobile number दोनों को लिखकर हमें अपना सिग्नेचर करके यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा, तब जाके हमारा mobile number change हो पाएगा। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पर नया mobile number डाल देता हूँ। नया mobile number डालने के बाद इस चौकोर बॉक्स में हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर कैमरा और गैलरी का ऑप्शन खुल जाएगा। तो यदि आपने पहले से ही सादे पन्ने पर लिख के रखा है तो कैमरे के निशान पर क्लिक करके उसका फोटो यहाँ से क्लिक कर सकते हैं, और यदि आपने पहले से ही फोटो खींच के रखा है तो गैलरी के निशान पर क्लिक करके लिखे हुए डिक्लेरेशन को यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद इस फोटो को हम सेलेक्ट कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर फोटो आ गया है। यहाँ नीचे में जो सबमिट लिखा है हम सबमिट पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम सबमिट पे क्लिक करेंगे तो छोटा सा प्रोसेसिंग होगा और उसके बाद हमने जो रिक्वेस्ट भेजा है वो सक्सेसफुली सेंड हो जाएगा। और यहाँ देखिए नीचे में लिखा आ गया your request ID, और यहाँ पे रिक्वेस्ट आईडी दिया है हैज़ बीन जनरेटेड, यानी हमने यहाँ पर mobile number change करने का रिक्वेस्ट Bharat gas को सेंड कर दिया है।
रिक्वेस्ट सेंड होने के दो से चार दिन के अंदर Bharat gas के कर्मचारी इसको वेरीफाई कर लेंगे और हमारे mobile number को चेंज कर देंगे। ये तो रहा mobile number change करने का रिक्वेस्ट। अब चलिए हम address को चेंज कर लेते हैं। तो address को चेंज करने के लिए ऊपर से तीसरे नंबर पर दिया है address चेंज रिक्वेस्ट, हम इस पर क्लिक करेंगे। हमारा वर्तमान में जो address है वो यहाँ पे शो हो रहा है। नीचे में दिया है न्यू address, तो जिस भी नए address को आप देना चाहते हैं उस नए address को इंटर न्यू address में डाल दीजिए। और उसके बाद नीचे में दिया है address प्रूफ, तो यहाँ चौकोर बॉक्स में क्लिक करके हमें कोई भी एक address प्रूफ देना है, जैसे वोटर आईडी, आधार कार्ड, जिसमें भी हमारा address है उस address प्रूफ को यहाँ पे अपलोड कर देना है। नया address डालने के बाद इस चौकोर बॉक्स में हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कैमरा और गैलरी का ऑप्शन खुल गया है। आप चाहें तो कैमरे पर क्लिक करके अपने आधार कार्ड या फिर वोटर आईडी का address वाले हिस्से को इसमें अपलोड कर सकते हैं। मेरे मोबाइल में पहले से ही आधार कार्ड पड़ा है, इसलिए मैं गैलरी पे क्लिक करके अपने आधार कार्ड के फ़ोटो को यहाँ पे अपलोड कर देता हूँ। उसके बाद नीचे में लिखा है सबमिट, तो हम सबमिट पे क्लिक कर देंगे। छोटे से प्रोसेसिंग के बाद यहाँ पर हमारा रिक्वेस्ट जो है सक्सेसफुली सेंड हो चुका है। नीचे में लिखा आ गया योर रिक्वेस्ट आईडी और यहाँ पे रिक्वेस्ट आईडी दिया है हैज बीन जनरेटेड। अब जैसे मान लीजिए आपने कोई भी रिक्वेस्ट सेंड किया है और उस रिक्वेस्ट के स्टेटस को आप चेक करना चाहते हैं, तो यहाँ देखिए ऊपर में लिखा है व्यू रिक्वेस्टेड सर्विसेज, इसमें क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमारे रिक्वेस्ट का पूरा डिटेल शो हो गया है, जैसे request ID number, service type में मोबाइल चेंज रिक्वेस्ट, स्टेटस में पेंडिंग है। यहाँ पर mobile number change करने का रिक्वेस्ट डेट दिया हुआ है कि किस डेट को हमने रिक्वेस्ट दिया है। यदि आपने एक से ज़्यादा रिक्वेस्ट दिया है तो नीचे में देखिए दूसरा रिक्वेस्ट शो हो रहा है। यदि आप इस रिक्वेस्ट को कैंसिल करना चाहें तो इसके लिए एक बार हम बैक करते हैं। नीचे में दिया है कैंसिल रिक्वेस्टेड सर्विसेज, इसमें क्लिक करेंगे। रिक्वेस्ट को कैंसिल करने के लिए यहाँ पर हमें कुछ फिल करना है। पहले नंबर पे है सेलेक्ट रिक्वेस्ट, इसमें हम क्लिक करेंगे तो जो भी आपका रिक्वेस्ट रहेगा वो रिक्वेस्ट यहाँ पर शो हो जाएगा। तो इसके चौकोर बॉक्स में एक बार क्लिक करके ओके कर देना है। उसके बाद सेलेक्ट रीजन में क्लिक करके यहाँ से हमें रीजन सेलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ से कोई भी रीजन दे सकते हैं। मैं यहाँ पे अदर पे क्लिक करता हूँ। नीचे में दिया है कैंसिल रिमार्क, तो कैंसिल रिमार्क में हम कुछ भी लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रॉन्ग mobile number. ये सब करने के बाद नीचे में सबमिट है, यहाँ से हम सबमिट कर देंगे। जैसे ही सबमिट करेंगे तो यहाँ पर हमारा कैंसिलेशन रिक्वेस्ट सक्सेसफुली सेंड हो जाएगा। नीचे देखिए लिखा है रिक्वेस्ट कैंसिलेशन सक्सेसफुली। तो इस तरीके से आप अपने रिक्वेस्ट को कैंसिल कर सकते हैं।
तो दोस्तों, इसी प्रकार से आप लोग भी अपने Bharat gas connection में mobile number तथा address को change कर सकते हैं। तो उम्मीद है ये video पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाली video में। तब तक के लिए thank you दोस्तों।